तो आज हम जो है वो photosynthesis के बारे में पढ़ेंगे और और कल जो हम लोगों ने जो एटीपी के बारे में जो पढ़ना बाकी रह गया था तो वो हम पढ़ेंगे। तो आते हैं कि एटीपी एटीपी किसे कहते हैं? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एटीपी जो है ना एटीपी एटीपी जो है मुख़फ़्फ़ है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का। Adenosine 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 tri tri phosphate triphosphate जो है ना, ये एटीपी जो है ना इसका एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका मतलब है एटीपी ठीक है। ये क्या है? ये करेंसी है, ठीक है। यानी ये जो हमारे सेल जो भी काम करते हैं, खुराक को हज़म करते हैं, तो ये जितने भी सेल जो है ना एक्टिविटीज़ करते हैं, मिसाल मैं बातें करूँ, ये सब जो है ना ये एटीपीज खर्च हो रही हैं। क्या हो रही है? एटीपीज खर्च हो गई हैं। एटीपी के अंदर जो है ना तीन फास्फेट के एटम्स होते हैं। कितने? तीन जो है ना इसमें क्या होते हैं? तीन इसमें फास्फेट के एटम्स होते हैं, ठीक है। इस वजह से इसे कहते हैं एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। और इन अब ये जो एटम है ना, इन ये जो एटम है इनके दरमियान में जो है ना इस तरह टेढ़ी टेढ़ी बाउंड्स होती हैं, इस तरह कर्व कर्व बाउंड्स होती हैं, बाउंड्स। तो ये जो बाउंड्स हैं ना, ये जो टेढ़ी मेरी किस्म की जो ये बाउंड्स हैं, ये बाउंड्स जो ये बाउंड्स है ना, इनके अंदर तवानाई स्टोर होती है, एनर्जी। तो इन बाउंड्स को जो है ना एटम क्या करते हैं, इन बाउंड्स को क्या करते हैं, इन बाउंड्स को तोड़ देते हैं, ठीक है। इन बाउंड्स को तोड़ते हैं तो इससे क्या होती है, इससे एनर्जी हासिल होती है, इससे एनर्जी हासिल होती है, सही है। तो एनर्जी हासिल होती है। और ये जब है मिसाल एक बांड टूट गई यहाँ से, तो यहाँ से एक बांड जो है वो क्या हो गई, है टूट गई है। तो इससे क्या हुआ, इससे हमें मिलती है एनर्जी, एनर्जी एनर्जी मिलेगी, एनर्जी तवानाई मिलेगी। तो फिर ये अब सेल ने ये जो है ये इस्तेमाल कर लिए, ठीक है। ये क्या कर लिए, इस्तेमाल कर लिए। तो अब ये बांड तो ख़त्म हो गई है। अब जो है यहाँ पर जो है सेल अगर उसको और भी ज़रूरत है एनर्जी की, तो फिर दूसरी बांड भी जो है वो भी टूट जाएगी, दूसरी बांड भी क्या हो जाएगी, दूसरी बांड भी टूट जाएगी और इसमें से क्या निकल जाएगी, एनर्जी इसमें से बाहर की जानिब निकल जाएगी।
तो पहले ये एटीपी का मालिक्यूल था, पहले इसमें कितने थे? तीन फास्फेट के एटम्स थे, ठीक है। फिर इससे क्या हुआ है, एक एक का बांड तोड़ लिए और उससे जो है ना ये सेल ने अपने काम के लिए अपने जो है ना मुख्तलिफ़ किस्म सेल के काम होते हैं। और सेल जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ करता है। तो उसके लिए जो है ना एनर्जी की ज़रूरत होती है तो वो एनर्जी कहाँ से हासिल करता है? एटीपी से हासिल करता है। तो अगर पहले जो है ना यानी तीन फास्फेट तीन फास्फेट थे ना, तीन फास्फेट थे। अब इसमें से एक फास्फेट जो है वो टूट गया है। एक फास्फेट टूट गया ना, एक फास्फेट अलग हो गया है और इसमें से बॉन्ड जो है ख़त्म हो गई है उसकी। तो दो रह गए हैं। तो पहले एडनोसिन, पहले एटीपी था, एडनोसिन ट्राई फास्फेट था, फिर इससे बन गए एडीपी, एडनोसिन डाई फास्फेट बन गए। एडनोसिन डाई फास्फेट, डाई का मतलब है दो। डाई का क्या मतलब है? डाई का मतलब है टू, दो। डाई का मतलब है दो, ठीक है। तो ट्राई ट्राई का मतलब होता है तीन। तो ट्राई से क्या हुआ? डाई रह गए। ट्राई से यानी जो ट्राई है ना, ट्राई ट्राई से डाई फास्फेट रह गए। पहले यानी तीन एटम थे। ट्राई का मतलब है, ट्राई का मतलब है तीन। ट्राई का मतलब है, ट्राई का मतलब क्या? ट्राई का मतलब है, ट्राई का मतलब है तीन। तो पहले तीन फास्फेट के एटम्स थे, फिर जो है, फिर जो है वो एटीपी था। तो फिर बाद में जब उसे एक फास्फेट अलग हुआ तो वो डाई बन गया, डाई एडीपी बन गया। डाई का मतलब है दो। फिर क्या होता है कि और एनर्जी की ज़रूरत होती है सेल को, तो एक और बांड भी तोड़ देता है सेल, तो एक और फास्फेट भी अलग रह जाता है, तो फिर बन जाता है मोनो, एम पी बन जाता है, एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाता है। मोनो का मतलब है एक, यानी अकेले अकेला फास्फेट रह जाता है। पहले कितने होते हैं? पहले एटीपी में कितने होते हैं? एटीपी में जो है ना, एटीपी में, एटीपी में जो है, एटीपी में जो है ना तीन फास्फेट के एटम्स होते हैं, तीन फास्फेट के एटम्स होते हैं। फिर से एक फास्फेट अलग हो जाता है और इससे बन जाता है, इससे बन जाता है ADP, A D P. ADP में जो है ना दो फास्फेट के एटम्स होते हैं, दो फास्फेट के एटम्स होते हैं। फिर और तवानाई की ज़रूरत होती है तो एक और फास्फेट अलग हो जाता है, तो फिर इससे बन जाता है एम पी। एम पी में सिर्फ एक फास्फेट का एटम होता है। तो इस तरह जो है ना सेल एनर्जी इस्तेमाल करता है बॉन्ड्स को तोड़ तोड़ कर।
At the same time इसी वक्त ATP molecules are constantly regenerated from ADP and phosphate using energy released from the breakdown of food. इसी इस तरह जो है ना उसी वक्त जो है ये एनर्जी जो है ना वो वापस भी मिलती है। जब ग्लूकोज के और मॉलिक्यूल को सेल तोड़ता है ना तो वो एनर्जी वापस भी मिलती है और दोबारा फास्फेट फास्फेट आपस में अटैच भी हो जाते हैं, दोबारा से बॉन्ड बन जाते हैं। तो मतलब दो फास्फेट होते हैं तो उसके तीसरे फास्फेट अटैच करने के लिए, टांका लगाने के लिए, दोबारा बॉन्ड बनाने के लिए एनर्जी खुराक में से हासिल की जाती है। This is how constant cycle of ATP breakdown and formation goes in the living cell. तो इस तरह जो है ये एक मुस्तकिल जो है ना, एक मुस्तकिल तौर पर जो है ना ये साइकिल जो होती है ना, मुस्तकिल तौर पर जो साइकिल होती है, एक चक्कर होता है एटीपी का चलता रहता है कि एटीपी से एडीपी बनते हैं और एटीपी से फिर वापस एटीपी एटीपी बनते हैं। तो अब हम क्या पढ़ेंगे एनालाइजिंग एंड इंटरप्रेटिंग। एनालाइज का मतलब है, एनालाइज का मतलब है, एनालाइज का मतलब है तज्जिया करना, तज्जिया। एनालाइज का क्या मतलब है? तज्जिया करना, यानी क्या करना? टेस्ट करना, किसी चीज़ को टेस्ट करना। और इंटरप्रीट का मतलब, इंटरप्रीटिंग का मतलब है तशरीह करना, वजाहत करना, वजाहत वजाहत करना। तो एटीपी और एडीपी जो है के मॉलिक्यूल जो हैं, तो इसमें क्या होता है? Design the molecular model of ATP. तो इसमें कह रहे हैं कि एक डिज़ाइन करें एक मॉलिक्यूलर मॉडल, एक मॉलिक्यूलर मॉडल है यूजिंग लो कॉस्ट और या no cost materials and labour and high energy phosphate to phosphate bonds. तो कहते हैं कि एक एक मॉडल डिज़ाइन करें, ठीक है, एक मॉडल डिज़ाइन करें एटीपी का जो कि एक जो है ना सस्ता हो या जो है ना बहुत सस्ते मटेरियल से तैयार किया हो, और उसमें जो है ना वो जो उसके जो कंपोनेंट्स एटीपी के जो अज्जा हैं उनको जो है ना दिखाएं, और उसमें जो वो पी टू पी जो फास्फेट और फास्फेट के दरमियान जो हाई एनर्जी बॉन्ड्स हैं ना उसे ज़ाहिर करें। अब हम आए आते हैं Photosynthesis. Photosynthesis की जानिब आते हैं कि Photosynthesis किसे कहते हैं। तो फोटो का मतलब है लाइट। फोटो का क्या मतलब है? फोटो का मतलब है लाइट। फोटो का मतलब है लाइट, यानी कि फोटो का मतलब है रोशनी, रोशनी।
फ़ोटो का क्या मतलब photosynthesis में फ़ोटो का क्या मतलब है? रोशनी, लाइट या सूरज की रोशनी, सही है। और सिंथेसिस का क्या मतलब है? सिंथेसिस का मतलब है, सिंथेसिस का मतलब है, सिंथेसिस का मतलब है पैदावार, पैदा, पैदावार, पैदावार। सिंथेसिस का मतलब है पैदावार। तो सूरज की रोशनी में जो पैदावार तैयार होती है तो उसको हम क्या कहते हैं? सनलाइट की रोशनी में जो पैदावार तैयार होती है ना उसको हम क्या कहते हैं? उसको photosynthesis कहते हैं, photosynthesis कहते हैं। तो जो the word photosynthesis is the combination of two Greek words. तो photosynthesis का लफ्ज़ जो है ना ये दो अल्फाज का मजमुआ है। दो अल्फाज का क्या है? दो अल्फाज का क्या है? मजमुआ है। ये दो अल्फाज से मिलकर बना है, ठीक है। और फोटो का मतलब है रोशनी, फोटो का क्या मतलब है? रोशनी। और सिंथेसिस का मतलब है मैन्युफैक्चर, यानी तैयार करना है। तो photosynthesis को जो है ना, photosynthesis को उर्दू में हम कहते हैं ज़ियाई तालीफ। Photosynthesis को हम उर्दू में क्या कहते हैं? सूरज की रोशनी में खुराक का तैयार होना। उर्दू में इसके लिए एक ख़ास लफ्ज़ है, उर्दू में इसे कहते हैं ज़ियाई तालीफ, ज़ियाई तालीफ, ज़ियाई। Photosynthesis को उर्दू में क्या कहते हैं? ज़ियाई, ज़ियाई तालीफ, ज़ियाई तालीफ photosynthesis Urdu में कहते हैं। ज़िया का मतलब है नूर, रोशनी, मतलब तालीफ मतलब ये है कि कि रोशनी की जानिब तवज्जो या रोशनी की रोशनी की मौजूदगी में खुराक का तैयार होना। तो photosynthesis एक ऐसा अमल है जिसमें is defined as the manufacturing of organic food. इसमें क्या होती है? ऑर्गेनिक फूड जो है वो तैयार होता है। ऑर्गेनिक फूड किसे कहते हैं? जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन हो। क्या हो? जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन के एटम्स हों। जिनमें कार्बन हाइड्रोजन के एटम्स हों उनको हम क्या कहते हैं? ऑर्गेनिक फूड। और ये कहाँ पर तैयार होता है? क्लोरोफिल में, क्लोरोफिल में। सही है, हमारा सेल है, ठीक है। सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है और इसके अलावा सेल के जो प्लांट सेल है, प्लांट पौधों के सेल है, इसके अंदर एक क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल होता है सेल के अंदर, सही है। प्लांट के सेल में क्या होता है? क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल। ये पहले क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना क्लोरोफिल होता है। ये क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना, ये सेल के अंदर जो पौधों का सेल है, इसके अंदर एक मौजूद होते हैं क्लोरोफिल। इसमें क्या मौजूद होता है? इसमें मौजूद होता है क्लोरोफिल। इसमें क्या मौजूद होता है? क्लोरोफिल मौजूद होता है।
तो क्लोरोफिल जो है ना, क्लोरोफिल के अंदर क्या होती है ना, ये जो क्लोरो क्लोरोफिल होता है ना, इसके अंदर जो है ना सूरज की रोशनी में खुराक तैयार होती है, ठीक है। पहले क्या होता है photosynthesis एक ऐसा मान लेना कि पत्ते हैं पत्ते हैं, ठीक है। क्या हैं? पत्ते। मिसाल के तौर पर ये एक पत्ता है, ठीक है। ये क्या एक एक पत्ता ले लिया, ठीक है। अब इस पत्ते के अंदर जो है ना, इस पत्ते के अंदर जो है वो, इस पत्ते के अंदर जो है ना वो क्या होंगे, ये पत्ता किससे बना हुआ है? सेलों से मिलकर बना हुआ है। किन से मिलकर बना हुआ है? सेल से मिलकर बना हुआ है। ये पत्ता किन से मिलकर बना हुआ है? सेल से। ये पत्ता जो है वो सेल्स से मिलकर बना हुआ, सेल्स। तो ये अब सेल है, फ़र्ज़ करें ये एक सेल है, ठीक है। ये क्या है? एक प्लांट का, पौधे का एक सेल है, ठीक है। ये पत्ता बहुत सारे सेलों से मिलकर बना हुआ है, बहुत सारे सेल जो है आपस में इकट्ठे हुए हैं, सही है। इनसे ये पत्ता क्या बना हुआ है, ये पत्ता बन गया, ठीक है, लीफ बन गए। अब इन सेल्स के अंदर जो है ना, इन सेल इन सेल्स के अंदर जो है वो क्लोरोफिल मौजूद होता है। इन सेल्स के अंदर क्या मौजूद, इन सेल के अंदर पहले क्लोरोप्लास्ट मौजूद होता है, क्लोरोप्लास्ट मौजूद होता है, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना, उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना, इन इन क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना वो क्लोरोफिल मौजूद है। इन क्लोरोप्लास्ट में क्या मौजूद होता है? इन क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या मौजूद होता है? एक क्लोरो क्लोरोफिल मौजूद होता है, ठीक है। क्लोरोफिल मौजूद होता है इस क्लोरोप्लास्ट में। क्लोरोफिल के अंदर क्या होता है, बाहर से जब सूरज की रोशनी आती है, सूरज की रोशनी जब आती है ना, तो क्लोरोफिल के अंदर जो है वो खुराक तैयार होती है। यह पता है अब इसके सेल के अंदर क्लोरोफिल मौजूद है, इसके सेल के अंदर क्या मौजूद है? क्लोरो क्लोरो क्लोरोफिल क्लोरोफिल मौजूद है, ठीक है। इसके सेलों के अंदर क्लोरोफिल के ऊपर जब सूरज की रोशनी आती है, क्या होता है, जब सूरज सूरज की जो है ना रोशनी इस पर पड़ती है, सनलाइट पड़ती है, ठीक है। और इस पत्ते के अंदर जो है ना सुराखें भी होती हैं। इस पत्ते के अंदर क्या होती हैं? सुराखें भी होती हैं, ठीक है। इस पत्ते के अंदर सुराखें भी होती हैं, सुराखें आपको इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की सुराखें होती हैं, जिसमें से क्या होती है, गैस एक्सचेंज होती है। गैस क्या होती है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड पत्तों में अंदर दाखिल होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है पत्तों के अंदर दाखिल होती है, ठीक है। Carbon dioxide carbon dioxide gas जो है वो पत्तों के अंदर दाखिल होती है, ठीक है। और ऑक्सीजन जो है ना, ऑक्सीजन जो है वो पौधों के अंदर तैयार होती है, वो बाहर की जानिब जाती है। कौन से अमल में? Photosynthesis के अमल में, ठीक है।
जबकि पौधों के अंदर, पत्तों के अंदर रिस्पायरेशन का अमल भी होता है और photosynthesis का। रिस्पायरेशन में जो है उलट हिसाब होता है। रिस्पायरेशन में जो है वो जो है कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की जानिब जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की जानिब जाती है गैस, और ऑक्सीजन जो है ना, ऑक्सीजन गैस जो है, ऑक्सीजन गैस जो है वो अंदर की जानिब जाती है। जबकि photosynthesis में क्या होता है, photosynthesis में जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो अंदर की जानिब, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो अंदर की जानिब जाती है और ऑक्सीजन गैस जो है ना वो ऑक्सीजन गैस जो है वो कहाँ जाती है, वो बाहर की जानिब जाती है। तो ये सारा अमल जो है ना ये photosynthesis का अमल है। तो using carbon dioxide and water and sunlight releasing oxygen as a by product, ठीक है। तो photosynthesis में क्या होता है, photosynthesis में carbon dioxide gas, carbon dioxide gas जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, और पानी वाटर जो है वाटर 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 जो है एच टू ओ, यानी carbon dioxide plus H two O, carbon dioxide gas और प्लस वाटर पानी जो है, ये क्लोरोफिल की मौजूदगी में, ये क्लोरोफिल क्लोरो क्लोरोफिल की मौजूदगी में, इसके साथ क्लोरोफिल भी होता है, क्लोरोफिल के अंदर पत्तों में ये दाखिल होता है पानी और और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और क्लोरोफिल क्लोरोफिल की मौजूदगी में क्या होता है, इनसे तैयार होता है एक मॉलिक्यूल तैयार होता है जिसे कि सूरज की रोशनी में, सो क्लोरोफिल यानी क्लोरोफिल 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 जमा जमा एच टू ओ पानी और जमा कार्बन डाइऑक्साइड और जमा सनलाइट सन लाइट सन लाइट सूरज की रोशनी। तो क्लोरोफिल और पानी और और कार्बन डाइऑक्साइड और सूरज की रोशनी, ये चारों चीज़ें मिलकर जो है ना एक मॉलिक्यूल बनाती हैं जिसे कहते हैं हम, जिसे हम कहते हैं ग्लूकोज। खुराक का एक मॉलिक्यूल बनाती है जिसे ग्लूकोज कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? जिसे ग्लूकोज कहा जाता है। ग्लूकोज ग्लूकोज तैयार करती हैं, ग्लूकोज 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 जो है वो तैयार करती हैं, ठीक है। क्या तैयार करती हैं? ग्लूकोज ग्लूकोज तैयार करती हैं। ग्लूकोज ग्लूकोज का क्या फार्मूला है? ग्लूकोज जो है इसका फार्मूला है C six H twelve O six, C six H twelve और ओ सिक्स।
यानी इसमें जो है ना, इसमें छः छः कार्बन डाइऑक्साइड के छः कार्बन के मालिक्यूल हैं। कितने मालिक्यूल हैं? इसमें जो है, इसमें ग्लूकोज में क्या होते हैं? इसमें ग्लूकोज में जो है ना, वो छः जो है ना, छः कार्बन के मालिक्यूल होते हैं, सी सिक्स एच ट्वेल्व। बारह जो है इसमें हाइड्रोजन के एटम्स होते हैं, छः कार्बन के एटम्स होते हैं, बारह हाइड्रोजन के एटम होते हैं और और छः जो है इसमें ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं। ग्लूकोज ये किससे तैयार होता है? कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड और और वाटर के एटमों से मिलकर जो है ये क्या तैयार होता है? C six H twelve O six तैयार होता है, ग्लूकोज तैयार होता है। तो इस अमल को हम क्या कहते हैं? इस अमल को हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस। इस अमल को हम क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं। और ये अमल जो है हमारी ज़िंदगी को क्या करता है? ज़िंदगी को सस्टेन करता है। ज़िंदगी को क्या करता है? सस्टेन करता है। सस्टेन का क्या मतलब है? सस्टेन का मतलब ये है कि ज़िंदगी को क्या करता है? बरकरार रखता है। ज़िंदगी को क्या करता है? बरकरार रखता है, बरकरार रखता है। ज़िंदगी photosynthesis के अमल की वजह से जारी सारी है। तो ये होता कहाँ पर है? Water and releasing energy oxygen as a by product. तो इसमें जो है ना खुराक तैयार होती है और ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट के तौर पर निकलती है। बाई प्रोडक्ट मतलब ये है कि एक्स्ट्रा मटेरियल। बाई प्रोडक्ट जो है ना हमें चाहिए हमें चाहिए ग्लूकोज और ऑक्सीजन मुफ्त में ग्लूकोज के साथ जो है ना ग्लूकोज के साथ ऑक्सीजन फ्री में मिल जाती है। बाई प्रोडक्ट से कहते हैं कि buy one get one free, ये मतलब एक चीज़ हम ख़रीदते हैं और एक चीज़ हमें फ्री में मिल जाए। ये जिस तरह जो है ना मिसाल के तौर पे हम क्या करते हैं, हम मिसाल के तौर पर बर्गर ख़रीदते हैं, बर्गर, ठीक है, बर्गर या शवारमा जो भी ख़रीदते हैं, तो उसके साथ जो है ना, उसके साथ जो है केचप, केचप है, केचप हमें क्या मिलता है? केचप जो है ना, केचप, केचप जो है या केचप, केचप जो हमें फ्री में मिलता है। यहाँ पर केचप क्या है? ये एक बाई प्रोडक्ट हो गया, ठीक है। केचप क्या हो गया? एक बाई प्रोडक्ट हो गया। तो photosynthesis occurs occurs in autotrophic organism, plants, algae and some bacteria. तो photosynthesis किसमें होती है? ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म में होती है। ऑटोट्रॉफिक किसे कहते हैं? ऑटोट्रॉफिक ऐसे जानदारों कहते हैं जो अपनी खुराक खुद तैयार कर सकते हैं। ऑटोट्रॉफिक किसे कहते हैं? ऑटोट्रॉफिक जो है ना, ऑटो ऑटोट्रॉफिक क्या होते हैं? अपनी खुराक खुद तैयार कर सकते हैं।
ऑटोट्रॉफिक क्या करते हैं? ऑटोट्रॉफिक जो हैं वो वो क्या करते हैं? ऑटोट्रॉफिक अपनी खुराक, ऑटोट्रॉफिक जो है अपनी खुराक खुराक खुद खुद तैयार तैयार करते हैं। ऑटोट्रॉफिक जानदार अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं। अपनी खुराक खुद खुद तैयार करते हैं। अपनी खुराक क्या करते हैं? खुद तैयार करते हैं। कौन? ऑटोट्रॉफिक जानदार। कौन तैयार करते हैं अपनी खुराक खुद? ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म। ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म अपनी खुराक क्या करते हैं? खुद ही तैयार करते हैं। तो इसके अब हम पढ़ेंगे कि science, technology and society. Science, technology and society के बारे में पढ़ेंगे। तो साइंस जो है ना, साइंस साइंस का लफ्ज़ जो है ना वो साइंशिया से निकला है। किससे निकला है? साइंशिया से। साइंस का लफ्ज़ निकला है साइंशिया से। साइंस का लफ्ज़ निकला है साइंशिया से। साइंशिया, साइंस का लफ्ज़ निकला है साइन साइंशिया से। साइंशिया का क्या मतलब है? साइंस साइंशिया का मतलब है नॉलेज, इल्म। साइंशिया का क्या मतलब है? साइंशिया का मतलब है नॉलेज, नॉलेज। साइंशिया का मतलब है नॉलेज, यानी कि साइंशिया का मतलब है इल्म, इल्म। तो लफ्ज़ साइंस किससे निकला? साइंशिया से निकला, जिसका मतलब है नॉलेज या इल्म। और टेक्नोलॉजी को उर्दू में हम कहते हैं सनअत व हिरफत। टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी को हम उर्दू में क्या कहते हैं? टेक्नोलॉजी जो है ना, टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी को उर्दू में हम कहते हैं सनअत व हिरफत। अमली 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 जो अमली तौर पर जो साइंस है ना, अमली तौर पर जो अमली तौर पर जो साइंस होती है, अमली तौर पर जो साइंस होती है ना, जब हम क्या करते हैं साइंस को अमली जामा पहनाते हैं तो उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं टेक टेक्नोलॉजी। और सोसाइटी जो है, सोसाइटी ये माशरे को कहते हैं। सोसाइटी किसे कहते हैं? सोसाइटी जो है वो किसे कहते हैं? सोसाइटी जो है ना, सोसाइटी जो है माशरे को कहते हैं, माशरा।
माशरे को क्या कहते हैं? सोसाइटी कहते हैं। फोटोवोल्टिक सेल किसे कहते हैं? Photovoltaic array solar energy system. Photovoltaic array किसे कहते हैं? तो कहते हैं कि what do the test what what do the photovoltaic array energy system and the tomato plant have in common. कहते हैं टमाटर के पौधे में और टमाटर के पौधे में और जो फोटोवोल्टिक अरे जो है ना सोलर सिस्टम के जो सिस्टम का जो प्लेट है उसमें क्या चीज़ें जो हैं वो एक जैसी हैं। तो कहते हैं कि दे बोथ, तो इसमें ये क्या कहते हैं कि they both convert sunlight radiant energy into form useful to humans. तो कहते हैं ये दोनों जो है ना ये सूरज की रोशनी को जो है इंसानों के लिए कारामद बनाते हैं, इंसानों के लिए यूज़फुल बनाते हैं, कारामद बनाते हैं। सूरज के मतलब जो सोलर सिस्टम क्या है वो इंसानों के लिए बिजली तैयार करते हैं और जो टमाटर का पौधा है वो जो है ना इंसानों के लिए टमाटर बनाता है। तो दोनों जो है वो सूरज की रोशनी को काम में लाते हैं। तो the photovoltaic array absorb solar energy, तो क्या करते हैं solar energy storage as a chemical potential energy in batteries. तो कहते हैं तो फोटोवोल्टिक अरे क्या सोलर बैटरी जो है वो सोलर एनर्जी को जो है वो स्टोर करते हैं और उनको जो है ना कीमियाई तवानाई में तब्दील कर देते हैं और फिर उसको बैटरीज में क्या कर लेते हैं, बैटरीज में उनको बैटरीज में उसको महफूज कर लेते हैं। तो the leaves of the tomato plant absorb solar energy that is mainly stored as chemical potential energy in compounds called carbohydrates. तो कहते हैं कि टमाटर के जो पौधे हैं ना उस वो जो है वो सूरज की रोशनी को जो है ना वो जज़ब करते हैं और जो, जो कि फिर कीमियाई पोटेंशियल एनर्जी में कंपाउंड में जो है ना जमा हो जाती है बॉन्ड्स की सूरत में, जिसको कार्बोहाइड्रेट्स कहा जाता है, यानी ग्लूकोज उससे तैयार हो जाती है। तो ये देखिए ये रिएक्शन है, ये जो है ये रिएक्शन है कि six carbon dioxide plus H two O के छः कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल, छः जो है ना इसमें छः का छः जो है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल और बारह जो है इसमें एच टू ओ वाटर के मालिक्यूल, छः कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल और बारह जो है वो वाटर के मालिक्यूल जो है कार्बन डाइऑक्साइड और, और वाटर के जो बारह मालिक्यूल हैं वो आपस में रिएक्शन करते हैं और सूरज की रोशनी में, सूरज की रोशनी में सनलाइट में और, और जो है वो क्लोरोफिल की मौजूदगी में, क्लोरोफिल की मौजूदगी में, सूरज की रोशनी में और क्लोरोफिल की मौजूदगी में छः कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल और बारह एच टू ओ के मालिक्यूल रिएक्शन करके बनाते हैं। क्या बनाते हैं? C six H twelve O six बनाते हैं, C six H twelve O six बनाते हैं, C six H twelve O six बनाते हैं। यानी कि क्या बनाते हैं? ग्लूकोज बनाते हैं, ग्लूकोज।
ग्लूकोज तैयार करते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या तैयार होती है? इसके अलावा जो है ऑक्सीजन बनती है। इसके अलावा क्या बनती है? इसके अलावा जो है वो छः ऑक्सीजन के मालिक्यूल बन जाते हैं, सही है। छः क्या बनते हैं? छः ऑक्सीजन के मालिक्यूल बन जाते हैं और छः वापस जो है वो क्या होता है? छः वापस इसमें जो है वो वाटर के मालिक्यूल जो है इसमें छः वापस वाटर के मालिक्यूल तैयार हो जाते हैं। तो ये जो है ना ये टोटल रिएक्शन है फोटोसिंथेसिस का। तो Photosynthesis act act as energy capturing and storing process. तो कहते हैं फोटोसिंथेसिस जो है ना ये ये एक तवानाई को पकड़ने का ए, एक अमल है। एनर्जी को तवानाई को क्या करने का अमल है? तवानाई को पकड़ने का अमल है photosynthesis. Photosynthesis act as energy capturing process. Photosynthesis क्या है? एक एनर्जी कैप्चरिंग Process है। Photosynthesis act as energy capturing process. Photosynthesis जो है ये एनर्जी को पकड़ने का और महफूज करने का Process है। कैप्चरिंग क्या है? एनर्जी को एनर्जी को क्या एनर्जी को पकड़ने का Process है, पकड़ने का अमल है और फिर उसे क्या उसे महफूज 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 करने का अमल है। पकड़ने और महफूज करने का अमल है। इस अमल को हम क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो कहते हैं कि heterotrophic organisms heterotrophic organism cannot carry out photosynthesis and are unable to use energy sunlight directly. तो कहते हैं जो हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, हेटेरोट्रॉफिक क्या किसे कहते हैं? जो कि अपनी खुराक मुख्तलिफ जगहों से हासिल करते हैं। हेटेरोट्रॉफिक क्या करते हैं? अपनी खुराक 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 जो है ना वो मुख्तलिफ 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 जगहों से मुख्तलिफ जगहों से हासिल करते हैं, ठीक है, मुख्तलिफ जगहों से हासिल करते हैं हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म। तो और ये अपनी खुराक ख़ुद तैयार नहीं कर सकते। हेटेरोट्रॉफिक क्या नहीं कर सकते? अपनी खुराक ख़ुद तैयार नहीं कर सकते। हेटेरोट्रॉफिक क्या नहीं कर सकते? हेटेरोट्रॉफिक जो ऑर्गेनिज्म जो है ना वो अपनी खुराक ख़ुद तैयार नहीं कर सकते, ख़ुद ख़ुद खुराक तैयार नहीं कर सकते, ख़ुद तैयार नहीं कर सकते जो खुराक है। तो इस वजह से वो दूसरे जानवरों को खाते हैं।
तो और इस वजह से जो है ना वो ये इस काबिल नहीं होते कि सूरज की रोशनी को जो है ना वो एनर्जी को जो है ना वो बराह रास्त इस्तेमाल करें। Therefore for their energy need, इसी वजह से अपनी एनर्जी की तवानाई की ज़रूरत पूरी करने के लिए डायरेक्टली और indirect they depend directly और इनडायरेक्टली ऑन प्लांट्स। तो ये जो है ना डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किस पे डिपेंड करते हैं? इनडायरेक्टली जो है ये पौधों पर इन्हिसार करते हैं, पौधों पर ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है वो क्या करते हैं, इन्हिसार करते हैं। तो photosynthesis photosynthesis also provides energy, photosynthesis also provide oxygen. Photosynthesis जो है, फोटोसिंथेसिस जो है ये क्या करती है, provide oxygen which is used by all aerobic organism for respiration. तो फोटोसिंथेसिस जो है ना वो ऑक्सीजन भी मुहैया करती है जो कि तमाम जो है ना एरोबिक ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल करते हैं। एरोबिक ऑर्गेनिज्म किसे कहते हैं? एरोबिक ऑर्गेनिज्म किसे कहते हैं? Aerobic organism, aerobic aerobic organism किसे कहते हैं? एरोबिक ऑर्गेनिज्म उसे कहते हैं ना जो ऑक्सीजन की मौजूदगी में खुराक के तोड़ फोड़ करते हैं। क्या करते हैं? जैसे जानदार जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है ना, उन जानदारों को हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं एरोबिक ऑर्गेनिज्म। एरोबिक किसे कहते हैं? जिनको जिनको क्या होती है, जिनको जो है वो ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। ऐसे जानदार जिनको जिनको ऑक्सीजन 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 की ज़रूरत ज़रूरत हो, जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत हो, उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं एरोबिक ऑर्गेनिजम्स। और रिस्पिरेशन जो है ना ये खुराक की तोड़ फोड़ का अमल है। रिस्पिरेशन क्या है? रिस्पिरेशन को उर्दू में हम कहते हैं अमले तनफ़ुस। रिस्पिरेशन को हम उर्दू में क्या कहते हैं? अमले तनफ़ुस, अमले तनफ़ुस कहते हैं, सही है। रिस्पिरेशन को हम अमले तनफ़ुस कहते हैं। तो ये क्या है? खुराक की तोड़ फोड़ का अमल है, खुराक की खुराक की तोड़ फोड़ का अमल है। रिस्पिरेशन जो है ना वो क्या है? खुराक की खुराक की तोड़ तोड़ फोड़ का अमल है।